का शिधालू स्वागत है आपका हमारे चैनल लोयन दे स्प्रिच्छल सेक्रेट में मैं साथ भी करुणा आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ एक छोटी सी चीच के बारे में जिसे अगर आप टाइम निकाल कर कर लेंगे तो आपके उपर आपके कुल देबी, कुल देबता और पित्र की किरपा बरसने लगेगी शिधालू वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सबी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शियर करें तो शिधालू आईए वीडियो शुरू करते हैं कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिने होली और दीपवली पर जरूर करना होता है कुछ ऐसे उपाए होते हैं, जिनने साल में एक बार अगर आप कर लेते हैं, तो आपके उपर लाइफ टाइम कोई भी समस्या नहीं आती, उन्हें कुछ महा महुरत में ही करना होता है, या महा पर्वे पर ही करना होता है, जैसे होली या दीपवली, ये ऐसे महुरत होते हैं, जिन पर सभी परकार की शक्तियां आपका साथ देती हैं, चाहे वैं नकरात्मक शक्ति हो, या फिस तकारात्मक शक्ति हो, सब आपके ही पक्ष में होंगी, मुक्यता होली और दीपवली, यह दो ऐसे पर्व होते हैं, जिन पर शक्तियां आपका पूर्ण रूप से साथ दे और आपको हर कारे में सफलता मिले हर कारे में मतलब आपका हर कारे जो भी आप सोच रहे हैं या कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिले तो आप इन सब के लिए अपने पित्रों को मनाईए क्योंकि पित्रों को घर का पित्थम देपता माना जाता है इनके साथ ही आप अपने को अगर आप साधरान पूजा भी करते हैं तो भी इतना फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन अपने कुल देवी, कुल देवता और पित्रों को मनाना बहुत जादा जरूरी है तभी आपको सफलता प्राप्त होगी जो भी आपके पित्र होते हैं वह आपके परिवार के सदस्य होते हैं पित्र आपके चाचा, ताओ, दादा, दादी या फिर कोई भाई भी हो सकता है तो वह आपके कुल के होते हैं उनका आप से खून का संबध होता है उनकी उजञ सद्यव आप से चुड़ी होई होती है चाहे आप उनको मानो या फिर ना मानो इसके साथ ही आपकी जो कुल देवी होती है या जो आपके कुल देवता होते हैं उनकी उज़ा भी सदेव आपके साथ चुड़ी होई रहती है और अगर आप इनको मना लेते हैं और इनकी अच्छे से पूजा पाट करते हैं तो आपके सभी कस्ट नस्ट हो जाते हैं जैसे आपने किसी काम के बारे में सोचा वह काम काफी समय से रुका हुआ था लेकिन जब आप अपने कुल देबी, कुल देबता और अपने पित्रों की बहुत अच्छे से पूजा पाट करते हैं तो आपके रुके हुए सारे कारे संपन्य होने लगते हैं ऐसा भी कहा जाता है कि हमें अपने पित्रों, कुल देबी, कुल देबता को होली और दीपावली पर जरूर मनाना चाहिए उनकी पूजा करने चाहिए, उनको भोग देना चाहिए दीपावली और होली ये बहुत बड़ी शक्तियों वाले दिन होते हैं तो इन दिन तो आपको उनको भोग देना ही चाहिए, उनकी पूजा करनी ही चाहिए जिससे कि आपकी सिद्धियां, आपकी जो शक्तियां हैं वह सिद्ध हो जाए और इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप उनकी पूजा करें, कैसे आप उन्हें मनाए जैसे कि आपके पित्र हैं जैसे आपके चाचा हुए ताओ हुए दादा या जो भी आपके पित्र हैं अगर आपको अपने पित्रों के बारे में मालूम है तो ठीक है अगर नहीं मालूम तो भी आपको यह उपाय करना है क्योंकि दीपावली का पर्व अमावस्या पर आता है और अमावस्या को पित्रों का दिन माना जाता है तो आपको यह कार्य इस दिन अवश्य करना है अपने पित्रों के लिए आपको भोग निकालना है वस्त्र अवश्य निकालना है भोग पे साथ वही निकलेगा जो आप उनको शाद्ध में जलाते हैं इसके साथ ही आप खीर, पूड़ी, हल्वा कुछ भी बना सकते हैं जो भी भोजन उनको पसंदा आपके पित्रों को पसंदा वह बना लीजिए उनके लिए आपको जो वस्त निकालना है वह पांच परकार के होंगे जैसे टी-शर्ट, शर्ट, पैंट, बनियान, रुमाल, तॉलिया ये सभी वस्त आपको उनके लिए रखना है अगर आपके जो पित्र हैं वो बुजर्ग थे तो आपको उनके लिए दोती कोटा इस तरीके के वस्त निकालना है अगर कोई महिला थी तो उनके लिए साड़ी बलाउस पीस ऐसे वस्त आपको अर्पित करना होंगे ये सब पूरी तयारी आपको छोटी दीपावली पर करना है और ये जो दान है वो आपको करना है दिवाली पर किसी पंडित को देना है अगर आप भूजन नहीं खिला पा रहे हैं तो आप किसी पंडित को सीधा दे दीजे सीधे में आपको आटा, दाल, मेची, गुड, घी, वस्त्र और 11 रुपे 11 रुपे की राशी तो कम से कम रखनी है तो आप यह चीज़े उनको दे दीजिए सीधे के तोर पे और इन सब चीज़ों को आप मंदिर में भी किसी पंडित को दे सकते है इसके साथ ही अगर आप ब्रामन को भूजन करा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है यह तो आपने अपने पित्रों के लिए करना है अब बात आती है अपने कुल देवी और कुल देवता की तो अपने कुल देवी और कुल देवता के लिए ही आपको ऐसा ही करना है जो आपकी कुल देबी होंगी उनके लिए भी आपको करना है और जो कुल देबता होंगी उनके लिए भी करना है अगर दोनों मेंसे कोई एक है तो किसी एक के लिए करिए जैसे कई लोग अपने कुल देबी कुल देबता के स्थान पर जाते हैं वहां मिठाई, भोग, चुनडी, मीठा, पान, कई तरीकी की चीज़े चड़ाते हैं ऐसे कई लोग जो होते हैं उनके घरों में जन्डा चड़ता है सभी के घर में अलग-अलग मानने ताये हैं उसी अंसार वे पूजा करते हैं उसी के अनसावे भोग चलाते हैं अगर आप ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते तो अपने कुल देवी कुल देटा के नाम का भोग पे साथ जरूर चलाएं अगर आप उन्हें बस्त नहीं चला सकते तो कोई बात नहीं मत चलाईए लेकिन इनकी पूजा करिए और भोग जरूर दीजे इनको भोग में आप जो भी चला सकते हलवा पुड़ी चने जो भी चला सकते मिठाई अपनी शिद्धा अनुशार वह चला दीजे अग्यारी करके आपको अपने कुल देवी कुल देटा को भोग देना है पित्रों को भोग देना है इसके साथ ही आप एक चीज और करें आपने सुना होगा जो चौराहा होता है उस पे माताशीतला और मातामसानी विराजित होती है और मातामसानी और माताशीतला के बिना कोई भी अच्छी या बुरी शक्ती आपके घर में प्रवेश नहीं कर सकती इसलिए हमें इनको पूझना ही होता है तो आपको माताशीतला और मातामसानी के लिए भी भोग बिसाथ चौराहे पर पहुचाना है वहे आपको रात्री काल में पहुचाना है तो जो मातामसानी है और जो माताशीतला है वहें आपके उपर किर्पा करेंगी और आपके जो भी रास्ते बंद हैं जो भी रास्ते आपके खुल नहीं पा रहे हैं जो वाधा हैं आ रही हैं वहें सारी बाधा हैं नस्ट हो जाएंगी आपको हर कारे में सफलता मिलना प्रारंब हो जाएगी माताशीतला को ज्वर्की देवी माना जाता है माताशीतला की किरपा से किसी भी परकार का चर्म रोग ठीक हो सकता है तो अगर आपकी माननेता है अगर आप माननेता मान सकते है कि आप इतने रुपे का परिशाद चुलाएंगे तो माननेता मान लीजिए आपकी बिमारी ठीक हो जाएगी, आपका चर्मरोग बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा साथ ही आप अदास लगा सकते हैं, तो यह दीबी आपको बहुत जल्दी ठीक करेंगी अगर आप माताशीतला के लिए जादा कुछ नहीं कर सकते तो दीबावली या होली पर आप इने दो गूंदी के लड़ो चौराहे पर जरूर चड़ाएं उनको भोग जरूर लगाएं, यह काम आपको रात्री में करना है, मतलब आप नौ बजे करीब यह काम कर लीजिए तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, यह आपको दीबावली की रात को करना है, तो दीबावली की रात को कर लीजिए अमावस्य होना चाहिए उस रात को जब भी आप ये एक आरे करें जब भी आप उनको पृशाद चणाए या भोग चणाए उस रात अमावस्य होना चाहिए तो मुझे आशा है की यह जानकरी आपको पसंद आई होगी अगर आप हमारी चैनल पर नए है और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें वीडियो पर कमेंट करें धन्यवाद